बाई KTM जो 200cc और 390cc में आती है वो consider की जाती है as a dangerous machine लड़के को नहीं दिलाने even college में अच्छे नंबर भी आज़े इस नोट a safe machine accident हो सकता है बहुत सारी अन्होनी हो सकता है और बहुत सारी घटनाएं घट सकती है बाट वो होती है 390cc की top end जो KTM produce कर रहा है in India इंडिया के अंदर से बाहर तो वो लोग भी superbike categories में खेलते हैं बट इंडिया के अंदर जो उनका market है वो maximum 390 और 200 की category के अंदर आता है वो market उन्होंने capture कर आऊ है अब यह समझ लो 390 उनका top end है और हावासागी के लिए हो सामान्य हावासागी मतलब 900cc के इंजन में खेल रहा है यह जो Z900 है यह more than 900cc का इंजन है इसके अंदर मजाक से तो बिल्कुल हटके यह समझ लो कि 3 KTM और एक Z900 पावर का जो रेशियो है वो तब जा के balance होगा एक छोटा सा comparison था ही अगर आप समझ पा जानकारी खटा करने और थोड़ी बहुत जानकारी जिनके पास अल्रेडी मौजूद है पर एक सामान्या आदमी को तो फैक्ट बेस्ट बात चीए सिंपल सीधे शब्दों में किदा सीधा comparison करके मैंने आपको बता दिया KTM की जानकारी जिसके पास हो समझ जाएगा कि how much power these bikes इन bikes में कितनी पावर होई है कितना के अंदर potential होता है यह सब तो हो गई बाते ज्यान वर्दक ज्यान देने वाली बाते हो गई अब सवाल यह खड़ा होता है कि इस वीडियो को शुरू किसले कराती रीजन इसकी service करानी तो भाई से पहला काम यही करता हूं मैं कि इसको ले ज्यादा क्योंकि बाई back to back गाने आ रहे हैं समझेरों तुम्हारा इस टाइम पे इतनी हसल कर रहे हैं कि तुम सोच भी नहीं सकते हो में रीजन यही था service ना करवा पाने का कि जब गाना रिकॉर्ड कराने में सुबह से शाम बीच जाते हैं सुबह 8 बज़े स्टूडियो में पहुचना होता है रात के 8 बज़े तक गाना फाइनल हो रहा होता है उसमें mixing mastering का का काम है recording करते म्यूजिक बठाने का काम है इसारी मैं मेरे भाई की help ले रहा हूं जो beat producer है beats बना रहे है इतना ही external help है बागी भाई सारा तुम्हारा भाई खुद manage कर राइटिंग से लेके production तर अवाज से लेके हर चीज तुम्हारे भाई की अपनी original है तो original शेट है त्रिनेत्र भाई त्रिनेत्र बनाना देखो हमारा गाम म मेरी स्टोरी थी मेरी ही सारी कहानी थी भाई जस्ट अभी नहा के बाहर निकला है saw my hair मेरी नजर पड़ी बालों पर जिन पर मैंने दो तीन बार हाथ मार चुका था एक अलग तरह से मेरे बाल मेरे सर पर सेट हो चुके थे जो कि मैं usually carry नहीं करता हूं this kind of hairstyle naturally बन गया अचानक से मेरा ध्यान नहीं था and मैंने camera की screen खोली मेरी नजर पड़ी की भाई it's looking quite good didn't expected it ये इतने भैतर लगें बट ये लग रहे हैं so I am just carrying on with this look मैंने इसको ऐसी रहने दिया and मैंने start कर दी आज का vlog start हो चुका है बाल तुम देख चुके हो there is only one thing एक चीज तुम यह सामने notice कर पा रहे होगे मेरे बालों को देखके at not only my hairs but my beard also has been growing quite fast मतलब इतना expected नहीं था not even a month has been passed by जब मैंने अपने बाल कराय थे अब से it's around 20 days or maybe 2 weeks something and apparently if we can see here मेरी beard से लेके मेरे बाल नो बढ़ चुके है and now it's time to get my beard trimmed not only my beard but my hairs also then the question comes why I am not going to a barber and getting myself groomed up क्या reason है उसका reason यह है भाई कि I am obsessed with this hair color green hair color I am literally obsessed with this color मैं पर ऐसा मन हो रहा है I should carry it as long as I can जितनी मेरी शम्ता है जब तक मैं रख सकता है जब तक रखा जा सकता है जब तक इस संभव है कि यह इस look को carry किया जा सकता है तब तक क्यों ना किया जाए तब तक क्यों ना रखा जाए रखने की बात आती है तो भाईया care करना बहुत जरूरी भाई की एर तो मैं करता हूँ, शैंपू से लेके, कंडिशनर से लेके, everything, हर चीज, हर वो संभफ प्रयास जो इन बालों को और बहतरीन रंग, रूप और लुक दे सकता है, मैं वो चीज करता हूँ, भाई मेरे पहले के हैर कट्स तो आपने देखी होंगे, मैंने यूज्वल आर्मी कट, बिसिकली प्रॉपर आर्मी कट नहीं कहूंग, बट मोस्ट आप दाइम छोटे रखे हैं, कई बार जीरो ट्रिम्ड भी रखे हैं, मतलब की जरा से भी नहीं, बिल्कुल, लीन सपा शट, लीन साफ सुथरे, बट जब से मैंने अपने बाल थोड़े लंबे की है एंड कलर कराई हैं, जब से उनका लुक बदला है, उनका अपीरियंस बदला है, अपना थोड़ा गेटब बदला है, I am getting this idea कि we can play with our hair spy, इनके साथ खेला जा सकता है, इनके साथ time spend किया जा सकता है, इनको समझा जा सकता है, इनको जाना जा सकता है, और इनके साथ बहुत कु possibilities जो खुल जाती हैं, जब हम बाल कलर कराते हैं, जब से मैंने बाल कलर कराया है, तब से I have been trying a lot of different kind of hairstyles, जैसे कि आप देख सकते हो, वीडियो के स्टाइटिंग में मैंने बाल बिलकुल अलग तरह से रखे थे, अभी इस वक्त मेरे बाल बिलकुल अलग डिरेक्शन में, बिलकुल अलग एंगल पे और बिलकुल अलग लुक में सेट हो चुके हैं, यह जो ट्रांजेशन था ना, it just happened in few seconds, that's the power of the big hairs, बालों के साथ कितना कुछ किया जा सकते हैं, there are a lot of possibilities, जो खुल सकती हैं भाई, जब आप अपने बाल कलर कराते हैं, I am not suggesting anyone to get their hairs colored, because it can be harmful for your hair growth, at the same time, your hairs can lost their color, पर दावा नहीं कर सकते हैं, accurately नहीं कह सकते हैं, हर किसी की body में हो उसी तरह से react कर रहा है, जिस तरह से हो मेरी body में कर रहा है, but इतना, there is for sure that it is not 100% safe, bleach कराना बालों को, क्योंकि it's the process of burning down your hairs, तुम्हारे बालों को जलाने का process है, and then उसके बालों की नए रूप को देने का process, भाई ये process हर किसी के लिए नहीं बना है, जैसे कि जिन्दगी में हर दवाई, हर बिमारी के लिए नहीं बनी होती, उसी तरह से hair colors है, hair dye है, hair पे जितने भी और चीज़ें होती है, वो सब है, कि हर चीज हर किसी के लिए नहीं बनी है,